ज्ञान के माध्यम से ivf मरीजों का सशक्तिकरण। ivf उपचार शुरू करने से पहले पूरी जानकारी रखना बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को आखिर तक देखें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मरीजों को अक्सर यह समझ में नहीं आता कि हम इस बात पर क्यों जोर देते हैं कि वे ivf प्रक्रिया के बारे में खुद को शिक्षित करने के लिए समय और एफोर्ट्स ले। ज्यादातर मरीजों का सामान्य रवैया होता है। आम आदमी के रूप में हम चिकित्सा तकनीकी बारीकियों के बारे में क्या समझते हैं? और आखिरकार क्या हम ऐसे डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं जो एक चिकित्सा पेशेवर है? और हमें डॉक्टर पर भरोसा है तो हमें इन छोटी छोटी बातों की परवाह क्यों करनी चाहिए? क्या हम ये भी समझ पाएंगे? हम उसके पास इसलिए जा रहे हैं क्योंकि वह विशेषज्ञ है। क्या यह उसका काम नहीं है कि वह इस प्रक्रिया को ठीक से पूरा करे? हमें अपना दिमाग लगाने की जरूरत क्यों है? और क्या अधूरा ज्ञान खतरनाक चीज नहीं है? यदि हम बहुत अधिक प्रश्न पूछते हैं या यदि हम बहुत अधिक जानते हैं तो क्या डॉक्टर परेशान नहीं होंगे? और क्या चीजों को जानना वास्तव में हमारे लिए बहुत अधिक चिंता पैदा नहीं करेगा? समस्या यह है कि भारत में मरीज बहुत निष्क्रिय हैं और डॉक्टर बहुत पितृसत्तात्मक हैं। मरीजों के लिए ivf प्रक्रिया को समझना महत्वपूर्ण है क्योंकि यह अच्छी तरह से परिभाषित है। हालांकि किसी भी ivf चक्र का परिणाम हमेशा अनिश्चित और अप्रत्याशित रहेगा, लेकिन यदि आप प्रक्रिया को समझते हैं तो आपको मानसिक शांति मिलेगी कि आप जो उपचार प्राप्त कर रहे हैं वह उच्च गुणवत्ता का है, भले ही अंतिम परिणाम कुछ भी हो। यह समझना कि क्या होने वाला है वास्तव में आपकी चिंता का स्तर कम हो जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है। जब आप स्कैन करते हैं तो आप अपने फॉलिकल्स को बढ़ते हुए देखने के लिए उत्सुक हो सकते हैं, अपनी आंखों से अपने गर्भाशय के अस्तर की जांच कर सकते हैं और अपने डॉक्टर पर निष्क्रिय रूप से निर्भर हुए बिना, जो बहुत व्यस्त हो सकता है, अपने लिए अपने ब्लड एस्ट्राडियोल के स्तर की व्याख्या कर सकते हैं। आपके पास किसी भी चीज को ठीक से समझाने का समय है, जिसका अर्थ है कि आप अनसुलझे संदेहों और प्रश्नों से भरे हुए हैं। आप यहाँ दिए गए लिंक पर अपनी भ्रूण के तस्वीरों की तुलना करके यह जांचने में भी सक्षम होंगे कि वे अच्छी गुणवत्ता के हैं और यह बेहद आश्वस्त करने वाला हो सकता है। यह जानने से कि क्या हो रहा है और आगे क्या होने वाला है, आपको यह जांचने की अनुमति मिलती है कि आपका उपचार योजना के अनुसार प्रगति कर रहा है और इससे आपके आत्मविश्वास का स्तर और आपके डॉक्टर पर भरोसा बढ़ता है क्योंकि आप नियंत्रण में हैं और अंधेरे में नहीं टटोल रहे हैं क्योंकि आपका डॉक्टर आपके साथ जानकारी साझा करने से इनकार करता है। यदि आप सक्रिय हैं तो आपको यह भी पता चल जाएगा कि चीजें उम्मीद के मुताबिक नहीं चल रही हैं और आप समझदारी से डॉक्टर से बात कर पाएंगे ताकि वह आवश्यक सुधार कर सकें। आखिरकार ivf उपचार एक जैविक प्रणाली है और पहले चक्र में हमेशा कुछ हद तक परीक्षण और त्रुटि होती है। यदि आप इसके लिए तैयार हैं तो यह आपके लिए ivf यात्रा को बहुत आसान बना देगा। अन्यथा यह एक भावनात्मक रोलर कोस्टर की सवारी बन सकती है जिसे प्रबंधित करना बहुत कठिन है, खासकर जब चीजें ठीक नहीं चल रही हों, क्योंकि यही वह समय है जब डॉक्टर जानकारी छिपाना शुरू कर देते हैं।
आप यह महसूस कर पाएंगे कि कुछ गलत है, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि डॉक्टर आपके साथ सच्चाई साझा करने से इनकार कर देंगे। दूसरी ओर, यदि आप सक्रिय हैं और आप जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है तो आप नियंत्रण में रहते हैं और बुरे डॉक्टरों को आपकी अज्ञानता का फायदा उठाने की अनुमति नहीं देंगे। याद रखें कि अच्छे डॉक्टर यह सुनिश्चित करने में हमेशा खुश रहते हैं कि आप अपने उपचार के बारे में जितना संभव हो सके उतना जानते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि यह आपके सर्वोत्तम हित में है और उनके भी गर्भवती होने में मदद चाहिए। कृपया www.drmalpani.com पर फॉर्म भरकर अपना मेडिकल विवरण भेजें ताकि हम आपका मार्गदर्शन कर सकूं। अधिक प्रश्नों के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पर नौ आठ छः सात चार चार एक पाँच आठ नौ पर संपर्क कर सकते हैं।